हाय एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप मार्केट के मोमेंटम का मजा उठा रहे होगे। अब ये जो वीडियो है ना, इसको बहुत ज़्यादा ध्यान से देखना है आपको, क्योंकि ये एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है जो आपको काफ़ी सालों में एक बार देखने को मिलती है। अब यहाँ पे आपको एक स्टॉक का नाम दिख रहा होगा जिसका नाम है हिंदुस्तान यूनिलीवर। आप यहाँ पे टाइम फ्रेम देख सकते हो, ये वन वीक का टाइम फ्रेम, मतलब एक कैंडल आपकी वन वीक को दर्शा रही है। सो आज का जो हम लोग का एनालिसिस होने वाला है ये वीकली पे होने वाला है। तो अगर मैं आपको कहूँ कि ब्रेकआउट के ऊपर आप बाई कर सकते हो, तो ब्रेकआउट तभी उसको मानना जब एक वीकली कैंडल ऊपर क्लोज हो जाए। ऑलराइट, तो चलिए सबसे पहला स्टॉक जो अपना एच यू एल है, इसके बारे में मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। तो ये है इसका एक वीकली चैनल जिसमें ये स्टॉक चला करता था। इवन कोविड के पहले आपने देखा होगा कि सारा का सारा स्टॉक मार्केट जो गिरा था, उसके बाद जो सबसे ज़्यादा स्टॉक्स रिकवर करे थे या रैली आई थी, वो सारे के सारे एफ एम सी जी स्टॉक्स थे, क्योंकि इंसान अपने घर पे खाना स्टोर कर रहा था तो इन लोग की भी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट्स बढ़ रहा था, तो ये सारे स्टॉक भी बहुत ज़्यादा ऊपर भाग रहे थे। उसके बाद आप देखोगे तो वापस से रिवर्स आके अंदर स्टॉक अपने नीचे के जोन पे आ गया, जहाँ पे इसको हम लोग बल्क बाइंग जोन भी बोल सकते हैं। जो भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं उन्हें इस टर्म का मतलब पता होगा कि जैसे ही स्टॉक अपने सपोर्ट्स पे आता है हम लोग बाई करना शुरू कर देते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। लेकिन यहाँ पे तो हम लोग ट्रेडिंग की बात कर रहे हैं, तो हम लोग ट्रेड कैसे कर सकते हैं? तो ट्रेड करने के लिए आपको क्या करना होता है कि नीचे बाई करो, ऊपर सेल करो, या तो ब्रेकआउट पे बाई करो और उसके बाद रैली के बाद सेल करो। सो यहाँ पे हम लोग को इस समय क्या देखने को मिल रहा है, अगर आप देखोगे तो अगर ट्रेड आपको करना है तो बेस्ट टाइम आपका कौन सा होता है, या तो आप यहाँ नीचे बाई करोगे या तो आप ब्रेकआउट के बाद बाई करोगे। लेकिन नीचे जब आप बाई करते हो तो आपका स्टॉप लॉस हमेशा छोटा रहता है और बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि एक अच्छी कंपनी वापस अपने ऊपर के लेवल पे जाएगी। जैसा कि यहाँ मल्टीपल टाइम्स ऑलरेडी हो चुका है, आप लोग देख सकते हो कितनी बार स्टॉक नीचे आया है और उसके बाद ऊपर गया है। अब यहाँ हम लोग को क्या देखने को मिला, इन्फ्लेशन की वजह से स्टॉक में फिर से एक फॉल आया। मैंने यहाँ पे बोला था बाई करने के लिए, अगर आपको अपसाइड मोमेंटम दिखता है तो आप यहाँ पे बाई कर सकते हो। लेकिन क्या हुआ कि ये जो आपको ट्रेंड लाइन दिख रही है ना, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट नहीं है। तो जब तक ये ट्रेंड लाइन्स आपकी ब्रेक नहीं होती है तब तक आपको एंट्री नहीं लेनी होती है। और यहाँ पे ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं हुई तो आपने एंट्री नहीं करी। बट अगर आप अभी देखोगे तो क्या हो रहा है, इस स्टॉक ने नीचे जाके यहाँ पे सस्टेन नहीं करा, स्टॉक अगेन हायर हाइज बनाते हुए अपने चैनल के अंदर आ चुका है। और ये रही इसकी ट्रेंड लाइन। अब यहाँ आप देख लो कि कितना खूबसूरत आपको पैटर्न देखने को मिल रहा होगा। कुछ लोग इसको हेड एंड शोल्डर बोलेंगे, मैं इसको क्या बोलूंगा, ये काइंड ऑफ एक कप एंड हैंडल का पैटर्न है। सो एक कप एंड हैंडल पैटर्न बहुत ज्यादा पावरफुल होते हैं जितने भी इस टाइप के पैटर्न्स हैं। एंड इसका ब्रेकआउट आने वाला है। अगर इसका ब्रेकआउट आता है आप लोग बिल्कुल बाई कर सकते हो। आपके जो टारगेट्स होंगे वो अबव थ्री थाउजेंड लेवल्स होंगे, विच इज अराउंड थर्टी वन या थर्टी वन हंड्रेड या फिर आपका थर्टी टू हंड्रेड का टारगेट हो सकता है। अगर आपको सेफ स्टॉप लॉस रखना है, जो मेरी नजरिए में एक अच्छा स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा आपका इस कैंडल का लो। तो आप समझ सकते हो कि यहाँ से आपको वन इस टू वन से तो ज्यादा का ट्रेड मिल रहा है, लेकिन आप इसको आगे भी होल्ड कर सकते हो। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आपका होल्डिंग टाइम कितना है। तो आई होप कि ये वाला स्टॉक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हम लोग सेकंड स्टॉक पे। सो ऑल राइट, किस किस को याद है कि मैंने नेस्ले दिया था अपने इन वीडियोस में? एंड आई थिंक मैंने दो बार नेस्ले आपको दिया हुआ है ऑलरेडी। अगर आप देखोगे तो इस स्टॉक में क्या हो रहा था, जैसे एच यू एल में आपको एक ट्रेंड लाइन बनती हुई दिख रही थी, सेम टू सेम इस स्टॉक में भी हो रहा था। एच यू एल थोड़ा करेक्ट हो चुका था, ये स्टॉक उतना ज़्यादा करेक्ट आपका नहीं हुआ था। एच यू एल में क्या हुआ था, आपका ये चैनल ब्रेकडाउन हो गया था बहुत ज़्यादा अच्छे से, और उसके बाद स्टॉक ऊपर आने की कोशिश कर रहा था। इसमें क्या हुआ है कि आपका चैनल तो ब्रेकडाउन हुआ, लेकिन स्टॉक वापस अपने हायर लेवल्स पे ऑलरेडी पहुंच चुका है। तो इसमें जो आपका पैटर्न बन रहा है ये और ज्यादा बुलिश हम लोग को देखने को मिल रहा है, क्योंकि एक reverse head and shoulder kind of यहाँ पे आपको पैटर्न देखने को मिल रहा है जिसका ब्रेकआउट आ चुका है। अब इस ब्रेकआउट में भी हम लोगों ने पैसा बनाया। अब पैसा कहाँ पे बनाते हैं हम लोग, तो एक WhatsApp Community है, आप चाहो तो उसे ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ अगर आप देखोगे तो हम लोग की एंट्री हुई थी अराउंड इन लेवल्स पे, एंड जो हम लोग का यहाँ पे आपको टारगेट दिख रहा होगा अराउंड एट परसेंट तक के इसने प्रॉफिट्स दिए थे। अब आपने बुक कितने करे ये आप पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट चीज अगर आप देखोगे तो इस समय स्टॉक यहाँ पे सस्टेन कर रहा है, अपने ब्रेकआउट लेवल के ऊपर स्टॉक सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। एंड आज इसने एक बहुत अच्छा यहाँ पे आपको एक कैंडल देख सकते हो जो कि इसने फॉर्म करा है। सबसे तो सबसे पहले आप देखोगे तो आपको एक डोजी कैंडल दिखेगा, उसके बाद आपको एक माराबूजू कैंडल देखने को मिलेगा। अब ये लोग कहेंगे कि पूरा माराबूजू नहीं है एंड ऑल, लेकिन ये बहुत ज्यादा बुलिश कैंडल है। तो इस कैंडल से हम लोग को पता चलता है कि इसका अपसाइड मोमेंटम अब स्टार्ट हो सकता है। एंड कम्युनिटी में हम लोग ऑलरेडी बाई कर चुके हैं। इस टाइप से आपको लेवल्स देखने को मिल जाते हैं। हम लोग ने इस लेवल पे इसको बाई करा था, अराउंड फोर परसेंट के आसपास के इसने ऑलरेडी रिटर्न दिए थे। एंड उसके बाद ये फिर से अपनी नई रैली स्टार्ट करने वाला है। तो लेट्स सी कि क्या करता है ये स्टॉक। हम लोग का एसएल हमेशा हम लोग के साथ रहता है, हम लोग के टारगेट्स यहाँ रहते हैं। तो इस हिसाब से आप चाहो तो आप भी एंट्री कर सकते हो। जितने भी स्टॉक्स मैं यहाँ बता रहा हूँ सारे के सारे आपकी एजुकेशन बढ़ाने के लिए हैं, ना कि आपके खाते में पैसा। तो आपका खाते में पैसा कब बढ़ेगा, जब आप चीजें सीख के खुद से करना शुरू करोगे। ऑलराइट, तो आई होप कि ये सेकंड स्टॉक भी आपको समझ में आ गया हो। अगर स्टॉक्स आपको पसंद आ रहे हैं तो दिल से एक बार लाइक जरूर कर देना। एंड कोई भी क्वेश्चन हो आप नीचे कॉमेंट्स में पूछ सकते हो मुझे इस वीडियो से रिगार्डिंग। अब चलिए अपने थर्ड स्टॉक पे चलते हैं। तो हम लोग का थर्ड स्टॉक है डाबर इंडिया। अब आपको कुछ कुछ समझ में आ रहा होगा कि एच यू एल हो गया, नेस्ले हो गया, डाबर हो गया, ये सारे के सारे किस सेक्टर का पार्ट हैं, ये सारे के सारे एफ एम सी जी का पार्ट हैं। तो ये सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जिसपे आने वाले टाइम में मैं बहुत ज़्यादा पर्सनली बुलिश हूँ अगर इसका ब्रेकआउट सस्टेन करता है तो। अब प्लीज़ आप लोग को ऐसा नहीं करना है कि अपने घर में जितना भी जो कुछ है, अपने स्टॉक सारे हैं, सब कुछ बेच बाच के आपको एफ एम सी जी में डाल देना है। ये गलती आपको नहीं करनी है। ये एक स्लो ग्रोइंग सेक्टर है, इस वजह से मैं आपसे कह रहा हूँ इसमें ब्रेकआउट आ रहा है तो आपको ध्यान से ट्रेड लेना है। आपको ऐसा नहीं सोचना है कि इसमें हम लोग एक हफ्ते में पैसा बना लेंगे तो सारा का सारा पैसा यहाँ डाल दें। सो अगर डाबर में भी आप देखोगे वही चैनल चल रहा है जो हम लोग का एच यू एल में चल रहा था। इसमें जो नीचे की ट्रेंड लाइन है वो ज़्यादा अच्छी है, ऊपर का आप इतना ज़्यादा यहाँ पे ध्यान देने की आपको जरूरत नहीं है क्योंकि ये इतना कंसिस्टेंट चैनल नहीं है इसका। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये चैनल चल रहा था, देन ब्रेकआउट हो गया, देन वापस नीचे आ गया, तो हम लोग को ऊपर की ट्रेंड लाइन का उतना ज़्यादा डर नहीं है। लेकिन देखने वाली चीज़ क्या है कि इसने भी एक kind of reverse head and shoulder pattern बनाया है। अब हम लोगों ने इसको ऑलरेडी बाई करके रखा है, अराउंड फाइव फोर्टी या फाइव ट्वेंटी के प्राइस पे हम लोगों ने इसे बाई करा था, जो कि दिवाली वाला जिन लोगों ने शायद वीडियो देखा होगा उनके साथ मैंने ये स्टॉक शेयर करा था कि आप दिवाली में इस स्टॉक को बाई कर सकते हो। तब से अभी तक इसने अराउंड नाइन टेन परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं। खैर वो हम लोगों ने लॉन्ग टर्म के लिए लिया था, इस समय हम लोग ट्रेडिंग पर्पस की बात कर रहे हैं। तो ट्रेडिंग पर्पस से अगर आप देखोगे तो इसने बहुत अच्छे से एक इस लेवल का, इस लेवल का और इस लेवल का तीन बार यहाँ पे इसने टेस्ट ले चुका है। फोर्थ जो यहाँ पे कैंडल बना रहा है बहुत अच्छी कैंडल बन रही है। अगर ब्रेकआउट सस्टेन हो जाता है आपको एक अच्छी खासी रैली देखने को मिल सकती है। इसमें अगर आप स्टॉप लॉस रखना चाहोगे तो इसी ग्रीन कैंडल का लो हो जाएगा, जो आपका टारगेट होगा वो आपका ये टारगेट आएगा विच इज अराउंड सिक्स फिफ्टी।
अब इन तीनों में से सबसे ज़्यादा मैं बुलिश किस स्टॉक पे हूँ ये मैं कम्युनिटी में आपको बता दूंगा, WhatsApp Community में अगर आप आके मुझसे खुद से पूछोगे तो वहाँ पे आपको सारे आंसर्स मिल जाएंगे। अब इन तीनों स्टॉक में तो मैं एंट्री नहीं लेने वाला, लेकिन एक फन की बात यह है कि इनमें से दो स्टॉक्स ऑलरेडी मेरे पोर्टफोलियो में। ऑलराइट, तो चलिए अपने फोर्थ स्टॉक पे चलते हैं एंड वो हम लोग का आज का लास्ट स्टॉक होने वाला है। सो, कैसा लग रहा है आपको ये वाला स्टॉक? एक था हम लोग का एच यू एल, दूसरा है हमारा एच ए एल। तो ये हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स है। अब इसमें आप देखोगे तो बहुत खूबसूरत एक चैनल बना हुआ था, जिसने भी यहाँ पे अगेन बाई करा होता प्रॉफिट बनाया होता। पास्ट की बात मैं आपको नहीं समझाना चाहता हूँ, पास्ट के प्रॉफिट्स दिखा के बहुत लोग बोल देते हैं कि ये देखो ऐसे होता है प्रॉफिट, वैसे होता है प्रॉफिट। जो चीज़ हो चुकी है वो चीज़ हो चुकी, नई चीज़ पे हम लोग को फोकस करना है। तो फोकस करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना आप लोग, क्योंकि हम लोग टेन थाउजेंड की प्लस की फैमिली ऑलरेडी बन चुके हैं। लेट्स सी कि फिफ्टीन थाउजेंड कब हम लोग पहुंच पाते हैं। सो यहाँ अगर आप देखोगे तो क्या हुआ स्टॉक में, एक चैनल में स्टॉक काम कर रहा था, उसके बाद आपका आया ब्रेकआउट, जो इस समय मुझे लग रहा है कि आपका एफएमसीजी सेक्टर में आ सकता है। सो इसके बाद स्टॉक में क्या हुआ, हम लोग हमेशा क्या करते हैं कि ब्रेकआउट पे बाई करते हैं या फिर रिटेस्ट पे बाई करते हैं। अब मैं कहाँ बाई करता हूँ ये सब आप लोग ऑलरेडी जानते होंगे। सो यहाँ पे एक परफेक्ट ब्रेकआउट के बाद एक परफेक्ट रिटेस्ट भी आया। थोड़ा और जूम करके मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। सो यहाँ आप देखोगे एक परफेक्ट ब्रेकआउट आया, परफेक्ट रिटेस्ट आया। हम लोग वन डे की कैंडल देख रहे हैं, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि हम लोग वन डे पे ट्रेड लेंगे। अब आगे अगर आप बढ़ोगे तो क्या हुआ, रिटेस्ट के बाद एक बूम, बहुत अच्छी खासी रैली आई। उसके बाद स्टॉक ने क्या करा, सेम जगह पे, सेम जगह पे आप देखोगे तो यहीं पे आके इसने सपोर्ट लेके बाउंस बैक करा। उसके बाद यहाँ पे काफी टाइम कंसोलिडेट करा। अगर आप देखोगे तो एक अप ट्रेंड में कंसोलिडेट कर रहा था स्टॉक, एक छोटा सा और इसने चैनल बनाया एंड देन आप फिर से देखोगे कि क्या हुआ कि इस चैनल का ब्रेकआउट आया, इस चैनल का रिटेस्ट हुआ एंड स्टॉक फिर से ऊपर गया। तो ये स्टॉक बहुत ज्यादा अच्छी तरीके से प्राइस एक्शन फॉलो कर रहा है एंड अब आप सब लोग समझ गए होंगे कि इस स्टॉक को मैंने यहाँ पे सजेस्ट क्यों करा है। इससे ज्यादा परफेक्ट प्राइस एक्शन पैटर्न अगर आपको कहीं देखने को मिलता है, आप जरूर मुझे नीचे स्टॉक का नाम बताना, उसमें जाके मैं आपके लिए जरूर इसका पूरा एनालिसिस करके एक बार फिर से लेके आऊंगा। लेकिन ये स्टॉक इस समय मुझे एकदम परफेक्ट लग रहा है। जिन लोगों ने संडे वाली क्लास अटेंड करी है उनको पता होगा कि ये मुझे और ज़्यादा अच्छा क्यों लग रहा है, जो कि कैंडल स्टिक पैटर्न्स पे हम लोगों ने बात करी थी। इसमें एक ऐसा कैंडल स्टिक पैटर्न बन रहा है जिसकी हम लोगों ने बात करी थी संडे वाले दिन पे, एंड उसका आप बैक टेस्ट भी कर सकते हो कहीं पे भी। लेकिन यहाँ पे मुझे हर चीज़ परफेक्ट लग रही है, फिर भी मैं अपने स्टॉप लॉस के साथ, अपने रिस्क मैनेजमेंट के साथ इसमें ट्रेड लूंगा। अगर आप ये सारी चीज़ें सीखना चाहते हो तो आप WhatsApp Community ज्वाइन कर सकते हो। नंबर आपको बार बार फ्लैश हो ही रहा होगा यहाँ पे कहीं पे, तो आप आराम से जाके उसमें मुझे मैसेज कर सकते हो, हम लोग सारी डिटेल की बात वहाँ पे कर लेंगे। फिलहाल के लिए अगर वीडियो पसंद आया हो तो जाते जाते अगेन आप लोग लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल भी मत जाना। Thank you so much for watching.
हाँ, बाय बाय करके कहाँ जाना है?